नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अनुष्का। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपका अपना चैनल Bihari news Bihar से जुड़े हर अपडेट को आप तक पहुंचाने का काम करता आया है। वहीं आज हम आपके लिए एक खास सीरीज लेकर आए हैं जिसका नाम है योजना आपके काम की। इस सीरीज में हम आपको कई वीडियो के माध्यम से Bihar सरकार की कई योजनाओं के बारे में विस्तार से बताने वाले हैं। तो चलिए आज हम सीरीज के पहले वीडियो की शुरुआत Bihar सरकार के अपने पोर्टल के बारे में बताने के साथ करने जा रहे हैं। आज हम जानेंगे ekalyanbihar Portal के बारे में। ekalyanbihar सरकार का एक ऑफिशियल website है जिसे साल 2019 में बनाया गया था। ekalyanbihar Portal के अंतर्गत Bihar सरकार के कई मंत्रालय आते हैं। इस पोर्टल की मदद से Bihar के लोग अलग-अलग सरकारी योजनाओं का लाभ एक ही पोर्टल पे ले सकते हैं। आपको बता दें कि ekalyanbihar Portal की official website ekalyan dot B I H dot N I C dot in है। इसके जरिए Bihar राज्य के सभी नागरिक एक ही website से अलग-अलग ऑनलाइन सरकारी सेवाएं प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि इसके अधीन कौन-कौन से विभाग की योजनाएं आती हैं। ekalyanbihar Portal के अधीन समाज कल्याण विभाग, शिक्षा विभाग, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग, पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, अल्पसंख्यक कल्याण विभाग, श्रम संसाधन विभाग, Bihar विकास और आवास विभाग, आपदा प्रबंधन विभाग, Bihar state AIDS control society, राज्य स्वास्थ्य समिति, ग्रामीण विकास विभाग आते हैं। ये सभी विभाग के तहत लोगों को कई तरह की योजनाओं का लाभ दिया जाता है, जिसके लिए आवेदन करना हो या फिर योजना से संबंधित ब्यौरा को जानना हो, इन सब के लिए आप इस पोर्टल पे जा सकते हैं। अब आपको बताते हैं कि किन-किन योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके तहत मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना स्नातक व मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना टेन प्लस टू के अंतर्गत मिलने वाली राशि के लिए छात्राएं आवेदन कर सकती हैं। इसके साथ ही तलाकशुदा महिलाओं के लिए सहायता योजना के लिए भी आवेदन किया जा सकता है। इसके साथ ही अन्य विभागों से जुड़ी विभिन्न योजनाओं के लिए भी आवेदन किया जा सकता है। छात्र छात्राओं के लिए यह पोर्टल सहूलियत पहुंचाने का काम करता है, क्योंकि scholarship के लिए बस एक लिंक से आप स्टेप वाइज आवेदन कर सकते हैं। यह website छात्रों के लिए सरकारी छात्रवृत्ति के साथ ही विभाग के अंदर आने वाली सार्वजनिक योजनाओं के बारे में जानकारी प्रदान करती है। अगर आप Bihar के स्थायी निवासी हैं और आप Bihar सरकार की योजनाओं का लाभ लेना चाहते हैं तो ekalyan Portal पर आवेदन करने के लिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स भी लगेंगे। आमतौर पर आवेदन के लिए आपको आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आवास प्रमाण पत्र, बैंक खाता आदि की स्कैन कॉपी और आपका एक्टिव मोबाइल नंबर का होना अनिवार्य है। इसके साथ ही अलग-अलग छात्रवृत्ति पाने के लिए आपको 10वीं, 12वीं या फिर स्नातक की मार्कशीट की कॉपी भी आवश्यकता के अनुसार अटैच करनी पड़ेगी। तो अब आपको बताते हैं कि आवेदन कैसे करना होगा। जब आप ekalyanbihar Portal को खोलेंगे तो आपको वहाँ होम पेज दिखेगा। इस पेज पर आपको कई सारे विभाग के नाम दिखेंगे जो कई छोटे ब्लॉक में दिखेंगे। अब आप अगर किसी एक विभाग को देखेंगे तो आपको वह तीन कॉलम में बटा दिखेगा। पहले कॉलम में योजना का नाम, दूसरे कॉलम में लाभुकों की संख्या और तीसरे कॉलम में मिलने वाली राशि का ब्यौरा दिखेगा। अगर आपको किसी भी विभाग की किसी योजना के लिए आवेदन करना हो तो आप योजना के नाम वाले कॉलम यानी कि पहले कॉलम में जाकर उस योजना पर क्लिक करें और क्लिक करते ही आप स्टेप वाइज फॉलो करते हुए खुद से आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही किसी तरह की तकनीकी मदद के लिए हेल्प डेस्क कॉलम में जाकर आप वहां दिए गए तीन मोबाइल नंबरों और एक टेलीफोन नंबर में से किसी एक पर भी संपर्क कर सकते हैं, या फिर आप email ID D B T Bihar app at the rate Gmail dot com पर जाकर मदद लेने के साथ ही सलाह भी दे सकते हैं। आपको यहाँ बता दें कि इन योजनाओं के लिए दो official website e Kalyan dot B I H dot N I C dot in और E D U D B T dot B I H dot N I C dot in है, जिसके जरिए आवेदन किया जा सकता है। तो ये थी e-Kalyan Portal के बारे में वो तमाम जानकारियां जो आप जानना चाहते थे। इसी तरह हम ऐसे ही किसी योजना के बारे में आपको अपनी नई सीरीज योजना आपके काम की के अगले वीडियो में बताएंगे। आपको ये वीडियो कैसे लगी और आप आगे किस योजना के बारे में जानना चाहेंगे, ये आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।